Hello and welcome to English Academy. I'm Ruchika and in today's video we will discuss a chapter for students of English Communicative from class nine. This is the fifth chapter from your book and the name of the chapter is Bestseller, written by O. Henry. Bestseller क्या होता है? यहाँ पर bestseller का मतलब है एक ऐसी नॉवल या एक ऐसी किताब जो कि बहुत ज़्यादा सेल हो रही है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अच्छी लिखी हुई है, तो उसे हम बेस्ट सेलर कहते हैं। तो इस स्टोरी में हम क्या देखते हैं कि एक आदमी है, वो बेस्ट सेलर बुक्स को क्रिटिसाइज़ करता है, पसंद नहीं करता, क्योंकि उसका मानना है कि वो ओवररेटेड होती हैं, उनमें बहुत बढ़ा चढ़ा के कहानी लिखी जाती है और वो अनरियलिस्टिक होती है, और इसी वजह से वो एक बेस्ट सेलर नॉवल जिसे वो पढ़ रहा होता है उसे फेंक देता है। लेकिन ऑन the other hand वो ये रियलाइज़ नहीं करता कि उसकी खुद की लाइफ भी एक बेस्ट सेलर बुक की ही तरह है, उसमें भी बहुत ज़्यादा ड्रामा है। तो चलिए इंटरेस्टिंग चैप्टर पढ़ते हैं और इसके word meanings भी हम समझेंगे। One day last summer I went to Pittsburgh. Well, I had to go there on business. My chair car profitably well fitted with people of the kind one usually sees on chair cars. Chair car क्या होती है? A train with chairs for passengers. Otherwise generally train में स्लीपर्स होते हैं, ऐसे लंबे गद्दे टाइप सीट्स होती हैं जिस पे इंसान सो भी सकता है। लेकिन एक चेयर कार भी होती है जिसमें ऐसी स्लीपर सीट्स नहीं होती, उसमें चेयर्स होती हैं और उन पर आप बैठ के ट्रैवल करते हैं और उसमें ये सुविधा नहीं होती कि आप उस पर लेट कर सो भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे राइटर ये बता रहे हैं कि पिछली गर्मियों की बात है कि वो पिट्सबर्ग नाम की जगह पर गए थे और वो ट्रैवल कर रहे थे एक ऐसी ट्रेन में जिसमें चेयर्स फिटेड थी, वो चेयर कार थी। और वो कहते हैं कि उसमें बाकी से जितने पैसेंजर्स थे वो भी उस तरह के लोग थे जो कि ज़्यादातर चेयर कार्स में ट्रैवल करते हैं। अब वो किस तरह के लोग होते हैं? जो चेयर कार होती है ये एक ज़्यादा एक्सपेंसिव, एक ज़्यादा महंगी ट्रेन होती है, तो अच्छे लोग, जो ज़्यादा अच्छे लोग हैं सोसाइटी के, जो ज़्यादा अमीर हैं, वो ही इसे अफोर्ड कर सकते हैं। सो, यहाँ पर जब राइटर कह रहे हैं it was well fitted with people of the kind one usually sees on chair car, so he means to say rich type of people, educated type of people were travelling in that train. Most of them were ladies in brown silk dresses cut with square yokes with lace insertion and dotted wheels who refused to have the windows raised. Yoke क्या होता है? It is a part of a garment attached to the main dress, जिसे हम एप्रन भी कह सकते हैं या बिब जैसे बच्चे पहनते हैं, ऐसे ही एक छोटा सा अपर पार्ट, जैसे आप यहाँ पर इस ड्रेस में भी देख सकते हो, ये जो पार्ट है इसकी ड्रेस में, इसे हम योक कहेंगे।
लेस इंसर्शन मीन्स बीच में डाला हुआ, तो उनकी ड्रेसेस में लेस जो होती है, नेट के टाइप का बना हुआ एक फैब्रिक, वो भी ऐड किया हुआ था। एंड डॉटेड व्हील्स, व्हील क्या होती है? इस तरह का जो बुर्का या आप एक पर्दा अपने चेहरे को कवर करने के लिए यूज़ करते हैं, तो आप इसे एक कवर कह सकते हैं। और वो कैसा था? डॉटेड था, यानी कि उसमें डॉट्स का प्रिंट था। तो जैसे कि हमने पहले देखा कि उस चेयर कार में ज़्यादातर रिच और अच्छे पढ़े लिखे लोग ट्रैवल कर रहे थे, तो यहाँ पर राइटर कहते हैं कि ज़्यादातर उसमें लेडीज़ ही थी जिन्होंने बहुत अच्छी सिल्क की ब्राउन कलर की ड्रेसेस पहनी हुई थी और वो ड्रेसेस भी बहुत फैंसी तरीके से बनी हुई थी। उनमें ऐसे योक भी अटैच किए हुए थे, लेस भी लगी हुई थी और इन लेडीज़ ने व्हील से अपने चेहरे को ढका भी हुआ था। और वो कह रही थी कि चेयर कार की जो विंडोज़ हैं उन्हें खोलना नहीं है, वो खोलने से मना कर रही थी। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर अगर आप चलते हुए व्हीकल में विंडो को खोल देते हैं तो उससे क्या होता है, आपकी जो ड्रेस है, जो आपका हेयर स्टाइल है, वो ख़राब हो जाता है, थोड़ा मेस्ड अप हो जाता है। तो जैसे कि ये अच्छे घरों के और बड़े वेल ड्रेस्ड अप लोग थे, ये नहीं चाहते थे कि इनके अटायर, इनका हेयर स्टाइल ख़राब हो जाए, इसीलिए ये मना कर रहे थे कि चेयर कार की खिड़कियाँ नहीं खोलनी। Then there was the usual number of men who looked as if they might be in almost any business and going almost anywhere. फिर वो कहते हैं कि कुछ आदमी भी थे और ऐसा लग रहा था कि वो कोई बिजनेस करते होंगे और कहीं जा रहे होंगे। I leaned back idly in chair number seven and looked with tepidest curiosity at the small black bald spotted head just visible above the back of number nine. फिर वो कहते हैं कि मैं पीछे की तरफ झुक गया, यानी कि रिलैक्स्ड वे में वो बैठ गए। और फिर वो कहते हैं मैं आइडली था, यानी कि मेरे पास कोई काम नहीं था करने के लिए, और उनकी जो चेयर थी चेयर कार में उसका नंबर था सेवन। टेपिडेस्ट का मतलब है लैकिंग एंथुजियाज्म, मीन्स आप में कोई एंथुजियाज्म, कोई एनर्जी, कोई अट्रैक्शन नहीं है। तो कहते हैं कि मेरे में क्यूरियोसिटी तो थी लेकिन कोई ऐसी ज़्यादा बहुत एक्साइटमेंट नहीं थी, और मैं सामने सीट नंबर नाइन के पीछे बैठे हुए पैसेंजर को देख रहा था। वो कैसा था? वो छोटा था, काले रंग का था और उसका गंजा जो सिर है वो हमारे नरेटर को दिखाई दे रहा था। Suddenly, number nine hurled a book to the floor between his chair and the window, and looking, I saw that it was The Rose Lady and Trevelyan, one of the best-selling novels of the present day. Hurled means threw. तो अचानक से उसने क्या देखा कि नौ नंबर सीट का जो पैसेंजर है वो एक किताब को उठा के ऐसे पटक देता है और उसे फेंक देता है। तो जब हमारे नरेटर ने देखा, किताब का नाम था the Rose Lady and Trevelyan और ये एक बेस्ट सेलिंग नॉवल थी उस टाइम की।
And then the critic veered his chair toward the window, and I knew him at once for John A. Pescud of Pittsburgh, traveling salesman for a plate glass company, an old acquaintance whom I had not seen in two years. Critic is a person who expresses unfavorable opinion about something. और यहाँ पे critic किसको कहा जा रहा है? सीट नंबर नाइन के बॉल्ड पैसेंजर को। Veered means swung and acquaintance is a person you know, means वो आपका दोस्त नहीं है, आप सिर्फ उसे जानते हैं तो वो एक एक्वेंटेंस है। तो यहाँ पे हमारे नरेटर कहते हैं कि ये जो इंसान था जिसने अभी अभी एक किताब को उड़ा के हवा में फेंका था, उसने उस किताब को नापसंद कर दिया था, इसीलिए वो उसे क्रिटिक कहते हैं। और वो कहते हैं कि वो तेज़ी से अपनी कुर्सी को घुमाता है और जैसे ही उसकी कुर्सी घूमती है हमारे नरेटर को उसका चेहरा दिख जाता है और वो उसे पहचान लेते हैं। उसका नाम है जॉन ए पेस्क्यूड, वो पिट्सबर्ग से है और वो क्या है, वो एक सेल्समैन का काम करता है एक प्लेट ग्लास कंपनी में, और वो हमारे नरेटर का एक पुराना जानने वाला है जिसे वो पिछले दो साल से नहीं मिले थे। In two minutes we were faced, had shaken hands and had finished with such topics as rain, prosperity, health, residence and destination. तो कहते हैं अगले दो मिनट में हम दोनों एक दूसरे से मिल लिए क्योंकि हम एक दूसरे को जानते थे और हमने हाथ मिलाए। और फिर जो जनरल टॉपिक्स होते हैं ना डिस्कशन के, जैसे कि मौसम का हालचाल कैसा है, खुशहाली कैसी चल रही है, सेहत कैसी है, कहाँ पर रहते हो, कहाँ जा रहे हो, ऐसी सब जनरल बातें उन्होंने कर ली थी। Politics might have followed next, but I was not so ill-fated. Ill-fated means having bad luck. तो नरेटर कहते हैं कि अगर हम थोड़ी देर और बातें करते रहते तो हम अब नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करते पॉलिटिक्स का, लेकिन मेरी इतनी बुरी किस्मत नहीं थी क्योंकि वहीं पे उनकी कॉन्वर्सेशन बंद हो गई थी। I wish you might know John A. Pescud. He is of the stuff that heroes are not often lucky enough to be made of. He is a small man with a wide smile and an eye that seems to be fixed upon that little red spot on the end of your nose. Stuff means kind, एक प्रकार। तो कहते हैं कि मेरा तो यही विश है कि आप जॉन ए पेस्क्यूड को ना जाने, क्योंकि उन्हें भी वो इतना पसंद नहीं है। फिर वो उसे डिस्क्राइब करते हैं, वो कहते हैं कि वो इस तरह का आदमी है जिस तरह के हीरोज़ नहीं होते, मीन्स वो एक हीरो टाइप का इंसान नहीं है। वो कैसा है, एक छोटा सा आदमी है जिसकी बहुत चौड़ी स्माइल है, मीन्स उसका ये जो लिप्स हैं ये बहुत ब्रॉड हैं, और उसकी आंखें हैं वो ऐसे लगती हैं कि वो उसकी नाक को देख रही हैं, तो वो काइंड ऑफ स्क्विंट है, तो उसकी आईज दोनों की दोनों ऐसे सेंटर में फिक्स होती हैं, ऐसे लगता है कि वो उसकी नाक को देख रही हैं।
He believes that our plate glass is the most important commodity in the world, the Cambria Steel Works, the best company, and that when a man is in his hometown, he ought to be decent and law-abiding. Commodity means thing, कोई भी चीज़, and decent means well behaved. तो यहाँ पे वो फर्दर बता रहे कि जॉनी पेस्क्यूड का ये मानना है कि उसकी प्लेट ग्लास कंपनी जिसमें वो काम करता है वो दुनिया के सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है और उसका नाम है कैम्ब्रिया स्टील वर्क्स। और फिर उस आदमी का ये भी मानना है कि जब कोई भी आदमी अपने होम टाउन में होता है तब उसे बहुत वेल बिहेव्ड और एक लॉफुल इंसान की तरह एक्ट करना चाहिए। During my acquaintance with him earlier, I had never known his views on life, romance, literature and ethics. We had browsed during our meetings on local topics and then parted. Browse means discussed and ethics क्या होते हैं, हमारे जो moral values होती हैं। तो यहाँ पे राइटर कहते हैं कि जब भी मैं उससे पहले मिला था तो आज तक कभी भी हमने इतनी ज़्यादा बात नहीं की थी कि मुझे पता चल सके कि उसकी ज़िंदगी के बारे में और रोमांस के बारे में, लिटरेचर के बारे में और मॉरल वैल्यूज़ के बारे में क्या विचार हैं। हम जनरली क्या करते थे, हम सिर्फ आ, हम सिर्फ लोकल टॉपिक्स के बारे में डिस्कशन करते थे, सिर्फ जनरल टॉपिक्स डिस्कस करते थे और फिर हम अपने अपने काम पर लग जाते थे और हम जुदा हो जाते थे। तो उनकी बहुत ही शॉर्ट मीटिंग्स होती थी जिसमें वो सिर्फ जनरल टॉपिक्स ही डिस्कस कर पाते थे। Now I was to get more of his ideas. By way of facts, he told me that business had picked up since the party conventions and that he was going to get off at Coketown. Picked up means it had improved, convention is a meeting and get off means to get down off the train. तो अब जब वो एक ट्रेन जर्नी पर इकट्ठे थे तो ऑब्वियसली वो साथ में बैठ गए और उन्हें बातचीत करने का ज़्यादा मौका मिला। तो यहाँ पे नरेटर कहते हैं कि अब मुझे उसके ज़्यादा आइडियाज़ पता चलते क्योंकि वो एक ज़्यादा टाइम तक एक दूसरे के साथ थे। फिर वो कहते हैं कि उन्हें उसने जॉन ए पेस्क्यूड ने बताया कि उनका बिजनेस अब इम्प्रूव हो गया है क्योंकि अब उनकी कंपनी की बहुत सारी पार्टी मीटिंग्स होती हैं और वो कहता है कि अब वो कोक टाउन पर ही उतर जाएगा ट्रेन से। Say, said Pescud, stirring his discarded book with the hand, did you ever read one of these bestsellers? Stirring means moving and discarded means thrown away. अब पेस्क्यूड ने हमारे नरेटर से पूछा कि क्या तुमने कभी इस तरह की bestseller novels पढ़ी हैं, और वो इशारा करता है उस किताब पर जो उसने अभी अभी फेंकी थी। I mean the kind where the hero is an American swell, sometimes even from Chicago. Swell is a wealthy person of upper class and fashionably dressed. तो स्वेल एक ऐसे आदमी के लिए यूज हुआ है जो कि बहुत अमीर है और बहुत फैशनेबल कपड़े पहनता है।
तो फर्दर वो डिस्क्राइब करता है कि इस तरह की किताब, इस तरह की bestseller novel जिसमें जो हीरो है, जो मेन कैरेक्टर है, वो एक अमेरिकन है और बहुत ही अमीर है और बहुत ही फैशनेबल है। कभी कभी तो वो शिकागो को भी बिलोंग करता है। Who falls in love with a royal princess from Europe who is traveling under an alias and follows her to her father's kingdom or principality. I guess you have, they're all alike. Alias is another name or a false name. अगर किसी व्यक्ति का कोई पेट नेम होता है, निकनेम जो कि बहुत पॉपुलर हो जाता है, उसे हम एलियास भी कहते हैं, मीन्स एक दूसरा नाम। तो फर्दर जॉन इस bestseller को डिस्क्राइब करता है। पहले तो कहता है कि उसमें जो हीरो है वो एक अमेरिकन होता है, ज़्यादातर वो शिकागो से भी हो सकता है, वो बहुत अमीर होता है और फैशनेबली ड्रेस्ड अप होता है, और उसे एक यूरोपियन रॉयल प्रिंसेस से प्यार हो जाता है जो कि ट्रैवल कर रही होती है, और फिर वो उसका पीछा करते करते उसके फादर के राज्य तक पहुंच जाता है। I guess you have they're all alike. तो कहता है कि मेरा यकीन है कि तुमने ऐसी कोई ना कोई किताब तो पढ़ी होगी, सभी किताबें ज़्यादातर एक ही जैसी होती हैं। Well, this fellow chases the royal chair warmer home, as I said, and finds out who she is. He meets her in the evening and gives us ten pages of conversation. Chases means follows, पीछा करना, and chair warmer is holder of a position. जैसे कि ये जो रॉयल चेयर वार्मर है ये उस लड़की के लिए यूज हुआ है, हो सकता है वो प्रिंसेस है। तो फिर वो कहता है कि आगे कहानी कैसे चलती है, ये जो अमीर आदमी होता है अमेरिकन, ये उस रॉयल प्रिंसेस का पीछा करते करते उसके घर पहुंच जाता है और ये पता लगाता है कि वो लड़की कौन है। फिर वो उससे मिलता है और फिर हमें नॉवल में पूरे दस पेज पढ़ने को मिलते हैं इन दोनों की बातचीत के। तो यानी कि वो कहना चाहता है कि ऐसे ही फालतू में ही नॉवल लिखी होती है, उसमें कुछ भी अच्छा नहीं होता, ऐसे ही दस पेज भर देते हैं वो इनकी मीनिंगलेस कॉन्वर्सेशन के। She reminds him of the difference in their stations and that gives him a chance to ring in three solid pages about America's uncrowned sovereigns. Stations here means the social status. Ring in means add into the novel, means novel में कुछ और add करने के लिए उसे content मिल जाता है। And sovereigns here means rulers who have not been crowned in a ceremony. Uncrowned sovereigns means ऐसे rulers, ऐसे लोग जो सत्ता को तो चलाते हैं although वो कोई पोजीशन नहीं होल्ड करते, मीन्स ऐसा नहीं है कि वो किसी सेरेमनी में वहाँ के राजा बन गए हैं, लेकिन फिर भी वो वहाँ पर राज करते हैं।
तो जब वो रॉयल प्रिंसेस इस अमीर आदमी को ये याद दिलाती है कि दोनों के सोशल स्टेटस में बहुत फ़र्क है क्योंकि वो तो एक राजकुमारी है, तो फिर हमारे राइटर को और मौका मिल जाता है। वो तीन और पेजेस ऐड कर देता है अपनी स्टोरी में और राइटर्स को इस चीज़ के बारे में बताता है कि अमेरिका में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि रूलर्स नहीं हैं, जिनका राजाभिषेक नहीं हुआ, लेकिन फिर भी वो इतने पावरफुल हैं कि वो वहाँ की इकॉनमी पर राज करते हैं। Well, you know how it runs on if you've read any of them. He slaps the king's Swiss bodyguards around like everything whenever they get in his way. He is a great fencer too. Runs on means it goes on and fencer is art of sword fight. तो फिर वो कहता है कि तुम्हें पता ही होगा कि आगे कहानी कैसे बढ़ती है अगर तुमने कोई भी बेस्ट सेलर पढ़ी है, क्योंकि सभी की कहानी ऑलमोस्ट सेम ही होती है। तो ये जो अमेरिकन होता है जो इस रॉयल प्रिंसेस के पीछे पीछे उसके घर तक आ जाता है, फिर वो क्या करता है, जब भी राजा के कोई बॉडीगार्ड उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं वो उन्हें मार पीट देता है और ऐसे एक्ट करता है कि उसे फेंसिंग जो है स्पोर्ट वो भी बहुत अच्छे से आता है, मीन वो तो तलवारबाजी भी बहुत अच्छे से करता है। Yes, said Pescud, but these kind of love stories are rank on the level. I know something about literature even if I am in plate glass. Rank means at the position of and on the level means being true. Further Pescud कहता है कि इस तरह की जो लव स्टोरीज होती हैं जो bestseller novels में लिखी जाती हैं, ये सच होने की पोजीशन पर है, मीन्स ज़्यादातर ऐसी सच्ची कहानियाँ होती हैं। फिर वो कहता है कि मुझे लिटरेचर के बारे में काफ़ी कुछ पता है, ऐसा नहीं है कि अगर मैं एक प्लेट ग्लास कंपनी में काम करता हूँ तो मैंने लिटरेचर नहीं पढ़ा। When people in real life marry, they generally hunt up somebody in their own station. Station here means place. तो कहता है कि रियल लाइफ में जब भी लोग आपस में शादी करते हैं तो वो ऐसा लाइफ पार्टनर ढूंढते हैं जो कि उनकी ही जगह में, सेम सिटी में रहता है। A fellow usually picks out a girl who went to the same high school and belonged to the same singing society that he did. Singing society here means a social group. फिर वो कहता है कि एक लड़का जब उसने शादी करनी होती है तो वो ऐसी लड़की ढूंढता है जो कि सेम स्कूल में पढ़ी हुई है और सेम सोशल ग्रुप को बिलोंग करती है, क्योंकि उसे लगता है कि उसके साथ शादी निभाना उसके लिए ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। Pescud picked up the bestseller and hunted his page. Listen to this, he said. Trevelyan is sitting with the Princess Elvina at the back end of the tulip garden. This is how it goes. अब पेस्क्यूड ने उस बेस्ट सेलर को उठाया और एक पर्टिकुलर पेज को ढूंढा।
और फिर वो हमारे नरेटर को कहता है कि ये सुनो, ट्रेवलाइन प्रिंसेस अल्वाइना के साथ बैठा हुआ है और वो कहाँ बैठे हुए हैं? ट्यूलिप गार्डन के पिछले एंड में। और फिर वो फर्दर स्टोरी कंटिन्यू करता है। Say not so dearest and sweetest of earth's fairest flowers, would I aspire? You are a star set high above me in a royal heaven. I am only myself. Yet I am a man and I have the heart to do and dare. Aspire means seek to achieve, means आप कुछ भी अचीव करने के लिए एम्बिशन रखते हैं। And dare here means courage to do something beyond normalcy, means आपने इतना करेज है कि आप नॉर्मल लाइफ से, नॉर्मल एक्शंस के अलावा कुछ और भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर ये जो पार्ट है ये क्या है? ये उस नॉवल से एक बहुत ही इरिटेटिंग पैसेज है जो कि जॉनी पेस्क्यूट पढ़ के हमारे नरेटर को सुना रहा है। तो इसमें बेसिकली हमारा जो नॉवल का मेन कैरेक्टर है ट्रेवलाइन, वो उस रॉयल प्रिंसेस को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है। तो वो उसे कहता है कि डियरेस्ट स्वीटेस्ट अर्थ की फेयरेस्ट फ्लावर्स, ऐसा मत कहो, क्या मैं ऐसा अचीव करना चाहूँगा? फिर वो उसे कहता है कि तुम तो एक स्टार की तरह हो जो कि मेरे ऊपर हेवन में रहती है और मैं सिर्फ एक आम आदमी हूँ, लेकिन मैं एक ऐसा आदमी हूँ जिसके पास एक दिल है और जिसमें ये हिम्मत है कि वो नॉर्मल से अलग काम कर सकता है। I have no title save that of an uncrowned sovereign, but I have an arm and a sword that yet might free Schutzen Festinate in from the plots of traitors. Plots of traitors means the secret plans of the country's betrayers, means जो देश के धोखेबाज हैं, जो देशद्रोही हैं, उनके सीक्रेट जो प्लान्स हैं उन्हें प्लॉट्स ऑफ ट्रेटर्स कहा गया है। एंड टाइटल का मतलब है royal position, save means except. तो यहाँ पे फर्दर ट्रेवलाइन उस रॉयल प्रिंसेस को कहता है कि मेरे पास कोई रॉयल पोजीशन नहीं है, मैं कोई राजा या राजकुमार नहीं हूँ, लेकिन मैं एक अनक्राउंड सॉवरन हूँ, यानी कि मैं एक ऐसे देश में रहता हूँ जहाँ पर ऑल्दो मैं अनक्राउंड हूँ, मैं कोई राजा या राजकुमार नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता हूँ देश की इकोनॉमी में। लेकिन मेरे पास इतनी ज़्यादा माइट है, इतनी ज़्यादा पावर है और एक तलवार भी है जो कि शुट्ज़न फेस्टिनेट को उसके बिट्रेयर से, फेस्टिनेट का मतलब है हरी, तो यहाँ पे वो कहता है कि मेरे पास इतनी ताकत है कि मैं शुट्ज़न को जल्दी से उसके द्रोहियों के, उसके देशद्रोहियों के प्लॉट से छुड़वा सकता हूँ, आज़ाद करवा सकता हूँ। Think of a Chicago man packing a sword and talking about freeing anything that sounded as much like canned sardines. Canned sardines are fishes in a can. Sardine is a type of a fish And canned means कि आपने उसे प्रिजर्व करके एक कैन में पैक कर दिया है। तो फर्दर जॉन ए पेस्क्यूट कहता है कि ज़रा सोचो, शिकागो का रहने वाला ये आदमी है और ये क्या करता है, ये अपने साथ एक तलवार लेकर घूमता है और ये उस राजकुमारी को कह रहा है कि वो किसी को आज़ाद करा देगा, और किसको आज़ाद कराएगा वो तो समझ ही नहीं आ रहा। ऐसे लग रहा है कि वो किसी मछलियों को जो कि एक कैन में बंद है उन्हें आज़ाद कराने की बात कर रहा है। I think I understand you John, said I. You want fiction writers be consistent with their scenes and characters. Consistent means in line. तो हमारे नरेटर कहते हैं कि जॉन, मैं तुम्हारी बात समझ सकता हूँ, तुम्हारा ये कहना है कि ऑल्दो ये जो राइटर्स हैं ये फिक्शन की स्टोरीज लिखते हैं, नॉन रियल, लेकिन फिर भी इन्हें ऐसे कैरेक्टर्स क्रिएट करने चाहिए जो कि अपने कैरेक्टर से या अपनी पर्सनालिटी से इतना अलग कोई काम ना करें। They shouldn't mix Turkish pashas with Vermont farmers or English dukes with Long Island clam diggers or Cincinnati agents with the Rajas of India. Turkish Pasha क्या हुआ? ऑटोमन एम्पायर का, टर्की का एक बहुत ही हाई ऑफिशियल, टर्की में पाशा को हाई ऑफिशियल कहते हैं। Vermont is a state in north east U S A bordering Canada. तो वर्मोंट के फार्मर्स यानी कि किसान। इंग्लिश ड्यूक्स मीन्स इंग्लैंड के रहने वाले जो राजा होते हैं। And clam digger is a person who hunts for clams, means जो फिशिंग करते हैं। सिंसिनाटी एजेंट्स क्या हुए? सिंसिनाटी एक जगह है यू एस ए में, वहां पर रहने वाले agent. And rajas of India means Bharat के जो राजा हैं। तो फर्दर हमारे नरेटर कहते हैं, जैसे कि उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ कि जो भी फिक्शन स्टोरीज लिखते हैं उन्हें अपने कैरेक्टर्स की सीमा में ही रहना चाहिए। मीन्स ऐसा नहीं होना चाहिए कि कभी तो उनका कैरेक्टर टर्की का हाई ऑफिशियल है, राजा है, और फिर वो एक फार्मर वाली हरकतें भी कर रहा है, या फिर वो एक इंग्लैंड का ड्यूक है और फिर वो फिशर्स वाली हरकतें कर रहा है, या फिर वो अमेरिका में रहने वाला कोई एजेंट है और फिर उसके एक्शंस ऐसे हैं जो कि इंडिया के राजास के होते हैं। तो वो कहना चाहते हैं कि जो भी कैरेक्टर है उसके पर्सनालिटी एक ही तरह की रहनी चाहिए, उसके एक्शंस भी एक ही जैसे होने चाहिए। और plain businessman with aristocracy high above them, added Pescud. It doesn't jibe. I don't see why people go to work and buy hundreds of thousands of books which are bestsellers. You don't see or hear of any such capers in real life. Aristocracy means a high class of people of high social rank. Jibe means agree and caper is a joke or prank. तो अब यहाँ पे वो कहता है कि अगर एक और एग्जाम्पल है कि उसकी कहानी में एक बिजनेसमैन है जिसमें एरिस्टोक्रेसी भी है। मीन्स बिजनेसमैन तो हुआ एक ऐसा आदमी जो बिजनेस करता है, और एरिस्टोक्रेसी का मतलब है ऐसे लोग जो कि वहाँ पर ऐसे लोग जो कि उस जगह पर राजपाट संभालते हैं। तो जॉन ए पेस्क्यूड ऐड करता है कि ऐसा कैरेक्टर भी नहीं होना चाहिए जो कि एक तरफ तो आप कह रहे हो कि वो बिजनेसमैन है और दूसरी तरफ उसके ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि रॉयल पीपल के होते हैं। ये बात एग्री नहीं होती, मीन्स ऐसे कैरेक्टर्स को एक्सेप्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर वो कहते हैं कि मुझे समझ नहीं आता कि इतने लोग हैं, इतनी सारी किताबें जो कि बेस्ट सेलर्स होती हैं उन्हें क्यों खरीदते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि ये जो कैरेक्टर्स हैं, ये जो कैरेक्टराइजेशन है, ये एक मजाक है, क्योंकि रियल लाइफ में ऐसे कोई कैरेक्टर्स देखने को नहीं मिलते। Well John, said I, I haven't read a bestseller in a long time. Maybe I have had notions about them somewhat like yours, but tell me more about yourself. Getting along all right with the company? Notion is an opinion. तो हमारे नरेटर कहते हैं कि काफ़ी देर से मैंने एक बेस्ट सेलर नहीं पढ़ी, लेकिन हो सकता है जैसा तुम फील कर रहे हो मैंने भी ऐसा ही फील किया हो। चलो कुछ अपने बारे में बताओ, तुम्हारी कंपनी में जॉब कैसी चल रही है? Bully, said Pescud, brightening at once, I've had my salary raised twice since I saw you, and I got a commission too. I bought a neat slice of real estate. Neat slice means a good piece of real estate means land. So I bought a good piece of land. Bully is a person who oppresses the other. तो जॉन ए पेस्क्यूड रिप्लाई करके कहता है बुली, यानी कि वो कहना चाहता है कि मैं एक बुली हूँ क्योंकि मेरी दो बार सैलरी रेज हो गई है पिछले दो साल में और मुझे कमीशन भी मिला था जिससे मैंने एक लैंड का अच्छा टुकड़ा खरीदा है। Next year the firm is going to sell me some shares of stock. Oh, I am in on the line of general prosperity. Prosperity means doing well. फिर वो कहता है कि अगले साल मेरी कंपनी मुझे कुछ शेयर्स भी सेल करेगी और मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ, बहुत अच्छे पैसे कमा रहा हूँ। Met your affinity yet, John? I asked. Oh, I didn't tell you about that, did I? Said Pescud with a broader grin. Oh ho, I said, so you've taken time enough off from your plate glass to have a romance? No, no, said John, no romance, nothing like that. But I'll tell you about it. Affinity here means life partner, ऐसा व्यक्ति जिसकी तरफ आपको कोई अट्रैक्शन है, and broader grin and broader grin means और बड़ी स्माइल। तो फिर हमारे नरेटर जॉन पेस्क्यूड से पूछते हैं कि क्या तुमने शादी कर ली, क्या तुम्हें तुम्हारी लाइफ पार्टनर मिल गई? तो उसकी स्माइल और भी बड़ी हो जाती है और वो कहता है कि क्या मैंने तुम्हें इसके बारे में नहीं पढ़ाया? तो हमारे नरेटर कहते हैं तो ओहो, तुम्हें अपने प्लेट ग्लास कंपनी के काम के अलावा रोमांस के लिए भी टाइम मिल गया। तो जॉन कहता है नहीं नहीं, कोई रोमांस नहीं है, मैं तुम्हें इसके बारे में बताता हूँ।
I was on the southbound going to Cincinnati about eighteen months ago when I saw across the aisle the finest looking girl I'd ever laid eyes on. Nothing spectacular, you know, but just the sort you want for keeps. Aisle is the passage, laid eyes on का मतलब है I saw. Spectacular means too good, बहुत अच्छा. And you want for keeps का मतलब है you want forever, permanently. तो फिर अब वो अपनी शादी की कहानी बता रहा है कि किस तरह से उसे उसकी लाइफ पार्टनर मिली, और उसकी कहानी जब हम पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि वो जो नॉवल थी ट्रेवलाइन वाली, सेम कहानी ही जॉन ए पेस्क्यूड की भी है। वो नरेटर को कहता है कि अराउंड एटीन मंथ्स पहले मैं साउथ बाउंड जा रहा था, साउथ की तरफ जा रहा था, सिंसिनाटी की तरफ, और पैसेज के दूसरी तरफ मुझे एक बहुत अच्छी लड़की दिखी और वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी लेकिन ऐसी थी जिससे आप शादी करना चाहें और हमेशा उसके साथ रहना चाहें। She read a book and minded her business, which was to make the world prettier and better just by residing in it. I kept on looking out of the side doors of my eyes. Side doors of the eyes means the corner of the eye. तो हमारा जो जॉन ए पेस्क्यूड है वो डायरेक्टली उस लड़की को नहीं देख रहा था, अपनी आंख के किनारे से उसे देख रहा था ताकि उसे ना पता चले कि वो उसे देख रहा है। तो कहता है कि वो लड़की अपना ही काम कर रही थी, एक किताब पढ़ रही थी और बहुत ही सुंदर थी, उसकी प्रेजेंस से दुनिया भी सुंदर लग रही थी और ऐसे लग रहा था कि वो सिर्फ अपनी ज़िंदगी जीना चाहती है, किसी से उसे कोई कंसर्न नहीं है। And finally the proposition got out of the carriage into a case of cottage with a lawn and vines running over the porch. I never thought of speaking to her, but I let the plate glass business go to smash for a while. Proposition here refers to the girl. फिर वो कहता है फाइनली वो लड़की कैरेज में से उतरी और एक कॉटेज में घुस गई। कॉटेज में क्या था, एक बहुत ही बड़ा लॉन था, गार्डन था और उसमें अलग अलग प्लांट्स की बेलें लगी हुई थी। वाइन क्या होती है? क्रीपर प्लांट्स की जो बेल होती है उसे वाइन कहते हैं। और पोर्च जो होता है वो घर का एंट्रेंस होता है, तो उस एंट्रेंस में ऐसे प्लांट्स लगे हुए थे। और फिर वो कहते हैं कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं उससे बात करूंगा, लेकिन जो मेरा प्लेट ग्लास बिजनेस है जिसके लिए मैं काम करता हूँ, थोड़ी देर के लिए मैंने उसे स्मैश में डाल दिया, यानी कि मैं उसे भूल गया और मैं सिर्फ उस लड़की को कॉन्सेंट्रेट कर रहा था। She changed cars at Cincinnati and took a sleeper to Louisville. There she bought another ticket and went on through Shelbyville, Frankfort and Lexington. Along there I began to have a hard time keeping up with her.
She changed cars here means she changed trains. तो फर्दर वो कहता है कि ऐसा नहीं था कि सिंसिनाटी ही उसको जाना था, सिंसिनाटी जाकर उसने एक स्लीपर ट्रेन ली जो कि लुईवेल जा रही थी। फिर उसने एक और टिकट ली और फिर वो शेलबाइविल, फ्रैंकफर्ट और लेक्सिंगटन को क्रॉस करती हुई गई। Have a hard time means बहुत मुश्किल हो रही थी and keeping up with her means to remain with her means उसका पीछा करते करते। तो कहता है कि उसका पीछा करते करते मुझे बहुत मुश्किलें झेलनी पड़ी क्योंकि वो तो ट्रेन बदलती बदलती अलग अलग जगहों पर जाती जा रही थी, उसका डेस्टिनेशन आ ही नहीं रहा था। The trains came along when they pleased and didn't seem to be going anywhere in particular except to keep on the track and the right of way as much as possible. Then they began to stop at junctions instead of towns and at last they stopped altogether. Pleased means at their own will. तो कहता है कि ट्रेन तो अपनी मर्जी से आ रही थी, उसका कोई शेड्यूल ही नहीं था और ऐसे लग रहा था कि वो ट्रेन कहीं भी नहीं जा रही, बस हम रेलवे ट्रैक पर ही चलते जा रहे थे और वो अब तो ट्रेन्स जंक्शंस पर रुकने लग गई थी, किसी शहर पर नहीं रुक रही थी और फाइनली ट्रेन रुक गई। तो अब फाइनली वो लड़की अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच गई। I contrived to keep out of her sight as much as I could, but I never lost track of her. The last station she got off at was away down in Virginia about six in the evening. There were about fifty houses. The rest was red mud, mules and speckled hounds. Contrive means tried. Red mud, mules are donkeys, hounds are huge dogs. तो कहता है कि मैंने बहुत कोशिश की कि वो मुझे देख ना पाए, उसे ये ना पता लगे कि मैं उसका पीछा कर रहा हूँ, लेकिन I never lost track of her means कि मैंने कभी उसका पीछा नहीं छोड़ा, मैं देख रहा था कि वो कहाँ जा रही है। आखिर में वो वर्जीनिया स्टेशन पर उतर गई, शाम के छः बज गए थे। वहाँ पर फिफ्टी घर थे, पचास घर थे, मीन्स एक छोटा सा टाउन था और उसके अलावा वहाँ पर लाल रंग की मिट्टी थी, गधे थे और बड़े बड़े कुत्ते थे। A tall old man with a smooth face and white hair, looking as proud as Julius Caesar, was there to meet her. अब उस स्टेशन पर वहां पर कोई उसे लेने के लिए आया हुआ था। एक लंबा सा बूढ़ा आदमी था जिसके जिसका बहुत ही स्मूथ चेहरा था, सफ़ेद रंग के बाल थे और वो बहुत प्राउड था और दिखने में वो ऐसा लग रहा था जैसे कि शेक्सपियर का कैरेक्टर है जूलियस सीजर, और वो वहां पर उस लड़की को रिसीव करने के लिए आया हुआ था। His clothes were frazzled, but I didn't notice that till later. He took her little satchel and they started over the plank walks and went up a road along the hill.
Frazzled means worn out and satchel is a bag. Planks here are the wooden floor, wooden flooring जो होती है। अब इस आदमी के जो कपड़े थे, जो उस लड़की को लेने के लिए आया हुआ था, उसके कपड़े थोड़े पुराने से थे, लेकिन तब हमारे जॉन ए पेस्क्यूड ने ये चीज़ नोटिस नहीं की। वो उस लड़की का बैग ले लेता है और दोनों लकड़ी के फ्लोर पर चलने लग जाते हैं और एक ऐसी सड़क पर चलते हैं जो कि पहाड़ी की तरफ जा रही होती है। I kept along a pace behind them, trying to look like I was hunting a garnet ring in the sand that my sister had lost at a picnic the previous Saturday. Garnet is a red semi-precious gemstone, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। तो कहता है कि मैं भी उनके पीछे पीछे उनका पीछा कर रहा था, उनके पीछे पीछे ही जा रहा था, लेकिन साथ ही साथ उसके पास कोई रीज़न भी तो होना चाहिए ना कि वो कहाँ जा रहा है। वो दोनों तो अपने घर जा रहे थे, लेकिन वो सिंपली उनका पीछा कर रहा था। तो वो क्या कहता है कि मैं ऐसे एक्ट कर रहा था कि मैं अपनी कोई अंगूठी ढूंढ रहा हूँ जो कि मेरी बहन ने पिकनिक के समय पिछले सैटरडे वहाँ पर गुमा दी थी। तो ये क्या है, ये एक मनगढ़ंत कहानी है जो कि जॉन ए पेस्क्यूड ने अपने माइंड में प्लान की हुई थी। ये एक एलिबाई रीजन है जो कि वो देगा ये बताने के लिए कि वो वहां पर क्या कर रहा है। They went in a gate on top of the hill. It nearly took me, it nearly took my breath away when I looked up. अब वो दोनों एक गेट के अंदर घुस जाते हैं और वो जो गेट है, वो जो बिल्डिंग है, वो पहाड़ी के बिल्कुल टॉप पर थी। और जब जॉन ने देखा कि वो दोनों कहाँ गए हैं तो उसकी सांस ही रुक गई। Up there in the biggest grove I had ever seen was a huge house with round white pillars about a thousand feet high. Grove क्या होता है? बहुत ही dense cover of trees, means एक ऐसी जगह जहाँ पे बहुत सारे पेड़ लगे होते हैं। तो कहता है कि ऐसे ही बहुत ही फॉरेस्टेड एरिया था, ऐसे ही बहुत जंगल टाइप का एरिया था जहाँ पर एक बहुत ही बड़ा घर था, उसके बहुत बड़े बड़े वाइट पिलर्स थे और वो घर बहुत ऊंचा था, ऐसे लग रहा था कि हजार फीट ऊंचा है क्योंकि वो पहाड़ी के ऊपर बना हुआ था। And the yard was so full of rose bushes and box bushes and lilacs that you couldn't have seen the house if it hadn't been as big as the Capitol at Washington. और फिर वो कहता है कि उस घर का जो यार्ड था, जो ओपन एरिया था, उसमें बहुत सारे अलग अलग तरह के फूल लगे हुए थे। और फिर वो कहता है कि घर इतना बड़ा था तभी वो दिखाई दे रहा था। वो वॉशिंगटन में जो कैपिटल कॉम्प्लेक्स है, जो बिल्डिंग है, जो ऑफिशियल बिल्डिंग है कैपिटल, उसके जितना बड़ा था तभी वो विजिबल था। अदरवाइज उस घर के आसपास इतने सारे पेड़ थे और उस घर में भी इतने सारे फूल और बुशेस लगी हुई थी कि वो दिखता ही ना अगर वो इतना बड़ा ना होता।
Here's where I have to trail, say I to myself. I thought before that she seemed to be in moderate circumstances at least. Trail means follow up to and moderate circumstances means belonging to the middle class. तो फिर जब उसने देखा कि वो लड़की तो इतने बड़े घर में रहती है, तो उसने अपने आप को सोचा कि ये वो जगह है जहाँ पर मुझे आना था उस लड़की का पीछा करते करते। और फिर वो कहता है कि इससे पहले तो मैं सोच रहा था कि वो एक आम सी लड़की है जो कि मिडिल क्लास को बिलोंग करती होगी। This must be the governor's mansion or the agricultural building of a new World's Fair anyhow. I'd better go back to the village and get posted by the postmaster for some information. Governor's mansion, mansion means a big house. तो अब जॉन ने अपने मन में सोचा कि हो सकता है ये जो घर है ये वहाँ के गवर्नर का घर होगा या फिर कोई एग्रीकल्चरल बिल्डिंग होगी किसी फेयर की, लेकिन उसे कोई कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन नहीं थी। तो उसने सोचा कि चलो मैं वापस गांव चलता हूं और वहां का जो पोस्ट मास्टर है उससे ही इंफॉर्मेशन लूंगा और अपडेट लूंगा कि वो घर किसका है, वहां पर कौन रहता है। In the village I found a fine hotel called the Bay View House. The only excuse for the name was a bay horse grazing in the front yard. I set my sample case down and tried to be ostensible. I told the landlord I was taking orders for plate glass. Fine means average looking, excuse means a reason and ostensible means real. तो जॉन कहता है कि गांव में मुझे एक एवरेज सा होटल मिला जिसका नाम था बे व्यू हाउस, और फिर वो कहता है कि उसका नाम बे व्यू हाउस इसलिए था क्योंकि उस होटल के आगे के यार्ड में एक घास, एक ऐसा घोड़ा था जो कि बे हॉर्स था और वो वहां पर घास चर रहा था। तो उस घोड़े की प्रेजेंस की वजह से उसका नाम था बे व्यू हाउस। फिर वो कहता है कि मेरा जो सैम्पल्स का ब्रीफकेस था जिसमें मैं अपनी प्लेट ग्लास कंपनी के सैम्पल्स कैरी करता था, वो मैंने वहाँ पर रखा और मैंने वहाँ के लैंडलॉर्ड को, उस होटल के ओनर को ये रीज़न दिया कि मैं वहाँ पर इसलिए आया हूँ क्योंकि मैं अपनी प्लेट ग्लास के ऑर्डर्स ले रहा हूँ और मैं और ज़्यादा क्लाइंट्स ढूंढने के लिए उस जगह पर आया हूँ। By and by I got him down to local gossip and answering questions. Gossip means talk. तो फिर वो कहता है कि बातों बातों में मैं उससे वहाँ की जगह के बारे में, लोकेलिटी, लोगों के बारे में बातें करने लग गया और उससे सवाल पूछने लग गया। Why, says he, I thought everybody knew who lived in the big white house on the hill. It's Colonel Allen, the biggest man and finest quality in Virginia. तो उसने जब लैंडलॉर्ड से पूछा कि उस पहाड़ी के ऊपर बड़े से वाइट घर में कौन रहता है, तो उसे उस ओनर ने बताया कि वो है कर्नल एलन, जो कि वर्जीनिया के सबसे बड़े और सबसे अच्छे आदमी हैं।
Anywhere else. They're the oldest family in the state. That was his daughter that got off the train. She's been up to Illinois to see her aunt who is sick. तो फिर उसको उस कॉटेज के ओनर ने बताया कि वो इस स्टेट की सबसे पुरानी फैमिली है और वो जो लड़की जो ट्रेन में ट्रैवल कर रही थी वो कर्नल एलन की डॉटर है। वो इलिनॉय गई थी, इलिनॉय भी यू एस ए में एक शहर है, वो इलिनॉय गई थी अपनी आंट को मिलने जो कि बीमार है। I registered at the hotel and on the third day I caught the young lady walking in the front yard down next to the paling fence. I stopped and raised my hat. There wasn't any other way. Paling fence means a fence made of pickets or pales. जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, जो लकड़ी के फट्टे के बना हुआ फेंस है इसे पेलिंग फेंस कहते हैं। तो जॉन ए पेस्क्यूड इस होटल में रहने लग जाता है और तीसरे दिन वो उस लेडी को देखता है। वो आगे के यार्ड से निकल रही होती है, वो रुकता है, उसे रोकता है और अपनी हैट रेस करता है। That's a way of wishing. तो वो उसे विश करता है और वो कहता है कि कोई और रास्ता ही नहीं था उससे मिलने का। Excuse me, says I, can you tell me where Mister Hinkle lives? तो उसने उस लड़की को कहा कि क्या आप मुझे बता सकती हैं कि मिस्टर हिंकल कहाँ रहते हैं? She looks at me as cool as if I was the man come to see about the weeding of the garden, but I thought I saw just a slight twinkle of fun in her eyes. तो कहते हैं कि वो मेरी तरफ बहुत कूलली देखती है, बिल्कुल एक्सप्रेशनलेस, और ऐसे लगता है कि शायद मैं कोई माली हूँ जो कि वहाँ पर काम करने के लिए आया हूँ, क्योंकि उस लड़की के चेहरे में कोई भी एक्सप्रेशंस नहीं होते। लेकिन फिर वो कहता है कि मुझे ऐसा लगा कि मैंने उसकी आंखों में एक शरारती सी चमक देखी है। No one of that names lives in Birchton, says she. That is, she goes on, as far as I know. तो कहती है कि जहां तक मुझे पता है यहाँ पर इस नाम का कोई व्यक्ति नहीं रहता। Well, that tickled me. No kidding, says I. I'm not looking for smoke, even if I do come from Pittsburgh. Further वो कहता है कि उसकी ये बात मुझे टिकल कर गई और फिर उसने कहा कि मैं पिट्सबर्ग से तो आया हूँ लेकिन मैं यहाँ पर धुआं नहीं ढूंढ रहा हूँ। तो अब जॉन ए पेस्क्यूड को ये लगता है कि वो उस लड़की के साथ ऐसे ही फालतू की बातें नहीं कर सकता, तो उसे उसके साथ रियल जो उसका मेन बात है वो करनी ही पड़ेगी। You are quite a distance from home, says she. I'd have gone a thousand miles farther, says I. तो लड़की कहती है कि तुम तो पिट्सबर्ग से काफ़ी दूर आए हुए हो। तो कहता है कि मैं तो एक हज़ार मील और दूर जाने के लिए भी तैयार था। Not if you hadn't woken up when the train started in Shelbyville, says she, and then she turned almost as red as one of the roses in the bushes on the yard.
फिर वो कहती है कि अगर तुम शेल्बाईविल में उठे ना होते जब ट्रेन चल पड़ी थी तो फिर आज तुम यहाँ पर ना होते। और ऐसा बोलते ही उसका चेहरा बिल्कुल लाल हो जाता है, जिस तरह से झाड़ियों में लगा हुआ गुलाब होता है। तो इससे वो ये बता देती है कि उसे पता है कि वो उसका पीछा कर रहा है। शेल्बाईविल में उसने देखा था कि वो एक बेंच पर सो रहा था और उनकी ट्रेन चलने ही वाली थी और बड़ी लकीली उस वो उठ गया था और उस ट्रेन में चढ़ गया था। I remembered I had dropped off to sleep on a bench in the Shelbyville station, waiting to see which train she took, and only just managed to wake up in time. तो तभी जॉन को याद आता है कि हाँ, जब वो शेल्बाईविल स्टेशन पर था तो वहाँ पर वो एक बेंच पर सो गया था और जब ट्रेन चलने ही वाली थी सिर्फ तभी उसकी आंख खुली और बाल बाल बच गया था वो, और नहीं तो वो लड़की मिस हो जाती। And then I told her why I had come, as respectful and earnest as I could. Earnest means serious. तो फाइनली उसने उस लड़की को बता दिया कि वो उसका पीछा करते हुए वहां तक क्यों आया है। And I told her everything about myself and what I was making and how that all I asked was just to get acquainted with her and try to get her to like me. और फर्दर उसने उस लड़की को बताया कि वो क्या काम करता है और कितने पैसे कमाता है, और उसने उसे ये भी बताया कि वो सिर्फ उससे जान पहचान करना चाहता है और ये देखना चाहता है कि क्या वो लड़की उसे पसंद करती है या नहीं। She smiles a little and blushes some, but her eyes never get mixed up. They look straight at whatever she is talking to. फिर वो कहता है कि वो लड़की बड़ी अजीब है, कभी कभी हंसती है, ब्लश भी करती है, लेकिन कभी भी आई कांटेक्ट नहीं देती, सिर्फ सामने की तरफ देखती रहती है। I never had anyone talk like this to me before, Mister Pescud, says she. What did you say your name is? John? John A, says I. तो लड़की कहती है कि आज से पहले कभी भी किसी ने मेरे से ऐसी टाइप की बातें नहीं की। और फिर वो उससे उसका नाम पूछती है और जॉन कहता है मेरा नाम जॉन ए है। And you came mighty near missing the train at Potton Junction too, says she with a laugh that sounded as good as a mileage book to me. How did you know? I asked. As good as a mileage book means उसका जो लाफ्टर है वो जॉन को अच्छा लगा। तो फर्दर वो लड़की कहती है कि जब हम पाउटन जंक्शन में थे तब भी तुम्हारी ट्रेन मिस होने ही वाली थी। और फिर वो ऐसे हंसती है, उसकी हंसी जॉन को अच्छी लगती है और जॉन पूछता है कि तुम्हें कैसे पता चला। Men are very clumsy, said she. I know you were on every train. I thought you were going to speak to me and I'm glad you didn't. Clumsy means unskilled. तो कहती है कि आदमी बहुत अनस्किल्ड होते हैं, वो बहुत सारी गलतियां करते हैं। फिर वो कहती है कि मैंने तुम्हें हर एक ट्रेन पर देखा था और मुझे लग रहा था कि तुम मुझसे कुछ बात करोगे और अच्छा हुआ कि तुमने मुझसे बात नहीं की। Then we had more talk and at last a kind of proud serious look came on her face and she turned and pointed a finger at the big house.
फिर वो कहता है कि हमारी कुछ और बातचीत हुई और फिर उस लड़की के चेहरे पर एक प्राउड और सीरियस सा लुक आ गया और उसने इशारा किया अपने घर की तरफ। The Allens, says she, have lived in Elmcroft for a hundred years. We are a proud family. Look at that mansion. It has fifty rooms. See the pillars and porches and balconies. फिर वो लड़की कहती है कि मेरी फैमिली का नाम है दी एलेंस, हम ऑलमोस्ट हंड्रेड साल से यहाँ पर रहते हैं, हमारी फैमिली बहुत ही प्राउड है और तुम वो मैंशन, वो बड़ा सा घर देख रहे हो ना, उसमें पचास कमरे हैं, देखो कितने सुंदर सुंदर पिलर्स हैं, पोर्चेज हैं और बालकनीज हैं। The ceilings in the reception room and the ballroom are twenty-eight feet high. My father is lineal descendant of the belted earls. Lineal descendant means in direct line to an ancestor, means uh, direct descendant. और किसका descendant है? Belted earls का। Belted earls क्या हुए? British nobleman. Seventeenth century में अर्ल कौन होता था? एक ऐसा आदमी जिसे राजा ने तलवार दी होती थी और वो उस तलवार को अपनी वेस्ट पर पहनता था, इसलिए उसे बेल्टेड अर्ल कहा जाता था। तो लड़की कहती है कि हमारे घर में जो रिसेप्शन रूम है, मींस एंट्रेंस पे जो कमरा है, उसकी जो छत है उसकी हाइट अट्ठाईस फीट है, मींस बहुत ज़्यादा ऊंचा है, बहुत बड़ा कमरा है। और जो बॉल रूम है उसकी भी हाइट इतनी ही है। फिर वो उसे फर्दर बताती है कि हम मेरे फादर के जो पूर्वज थे वो बेल्टेड अर्ल्स थे, बहुत ही नोबल आदमी थे। Of course, she goes on, my father wouldn't allow a drummer to set his foot in Elmcroft. If he knew that I was talking to one over the fence, he would lock me in my room. Drummer means एक musician. तो कहती है कि मेरे फादर बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे कि उनके घर में एक ड्रमर, एक म्यूजिशियन टाइप का आदमी आए, और अगर उनको पता लग गया कि मैं फेंस के आर पार खड़ी होकर एक ऐसे आदमी से बात कर रही हूँ तो वो मुझे कमरे में बंद कर देंगे। Would you let me come there, says I? Would you talk to me if I was to call? For, I goes on, if you said I might come and see you. तो जॉन उससे पूछता है कि क्या आप मुझे वहाँ आने देंगी? अगर मैं वहाँ पर आऊँगा तो क्या आप मुझसे बात करेंगी? क्योंकि अगर आप कहें तो मैं वहाँ पर आकर आपसे मिलना चाहूँगा। I must not talk to you, she says, because we have not been introduced. It is not exactly proper. So I will say goodbye, mister. Say the name, says I. You haven't forgotten it. Pescued, says she, a little mad. तो लड़की कहती है कि मुझे तुमसे बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि अभी हमारा प्रॉपर इंट्रोडक्शन नहीं हुआ है। और फिर वो उसे गुड बाय कहती है, गुड बाय मिस्टर। तो जॉन कहता है कि मेरा नाम भी बोलो, मुझे पता है कि तुम मेरा नाम भूली नहीं हो। तो वो पेस्क्यूड बोलती है और वो थोड़ी पागल सी हो जाती है क्योंकि वो भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है, वो उसे पसंद कर रही है। The rest of the name I demands, cool as I could be. John, says she. John what? I ask. John A, says she with a head high. Are you through now?
तो जॉन उससे पूछता है कि मेरा बाकी का नाम भी बोलो, और वो बहुत ही कूल साउंड करता है, बहुत ही रिलैक्स साउंड करता है। तो वो लड़की कहती है जॉन। तो वो पूछता है जॉन क्या, मैंने अपने नाम में जॉन के बाद कुछ और भी कहा था। तो वो कहती है जॉन ए, और अपना सिर ऐसे ऊपर ऊंचा उठाकर बोलती है। और फिर वो कहती है are you through now, means क्या अब तुम्हारा सवाल खत्म हो गया। I am coming to see the Belted Earl tomorrow, I says. तो वो कहता है कि कल मैं तुम्हारे डैड को मिलने आऊंगा जो कि बेल्टेड अर्ल के बच्चे हैं। He'll feed you to his fox hounds, says she laughing. तो कहती है कि उन्होंने फॉक्स हाउंड्स पाले हुए हैं, बहुत ही बड़े बड़े कुत्ते पाले हुए हैं, और वो तुम्हें उनको खिला देंगे। If he does, it will improve their running, says I. I am something of a hunter myself. तो कहता है कि अगर वो ऐसा करेंगे तो उससे क्या होगा, उनके डॉग्स की रनिंग इम्प्रूव हो जाएगी, क्योंकि मैं खुद भी हंटर टाइप का आदमी हूँ। I must be going in now, says she. I oughtn't to have spoken to you at all. I hope you'll have a pleasant trip back to Minneapolis or Pittsburgh, was it? Goodbye. तो लड़की कहती है कि मुझे लगता है मुझे चलना चाहिए और मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी चाहिए थी। I hope तुम्हारा वापसी का ट्रिप अच्छा होगा, तुम जा रहे हो मिनीपोली या फिर पिट्सबर्ग, जहाँ भी जा रहे हो, good bye. Good night, says I, and it wasn't Minneapolis. What's your name first, please? She hesitated, then she pulled a leaf off a bush and said, My name is Jessie, says she. Good night, Miss Allen, says I. तो अब वो उसे गुड नाइट कहता है और कहता है कि मेरी डेस्टिनेशन मिनियापोली नहीं है। और फिर वो उससे उसका नाम पूछता है। पहले तो वो रुक जाती है और पास में ही जो झाड़ लगा हुआ था उसमें से एक पत्ता खींचती है, तोड़ती है, ये शो करता है कि वो शर्मा रही है। और फिर वो कहती है मेरा नाम जेसी है, और वो उसे गुड नाइट कह देता है। The next morning at eleven sharp, I rang the doorbell of that World's Fair main building. After about thirty quarters of an hour, an old man about eighty showed up and asked what I wanted. I gave him my business card and said I wanted to see the colonel. He showed me in. Showed up means he answered the bell and showed me in means he allowed me into the house. तो अगले दिन सुबह ग्यारह बजे जॉन उस घर पर पहुंच गया और उसने बेल बजाई। वो कहता है about three quarters of an hour, यानी कि ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद किसी ने आंसर किया। वो कौन था? एक बूढ़ा आदमी था, ऑलमोस्ट एटी इयर्स का होगा, और उसने जॉन से पूछा कि तुम्हें क्या चाहिए। जॉन ने अपना बिजनेस कार्ड उसे दे दिया और कहा कि मैं कर्नल से मिलना चाहता हूँ। उसने उसे घर के अंदर एंट्री दे दी। Say, did you ever crack open a wormy English walnut? That's what the house was like. There wasn't enough furniture in it to fill an eight dollar flat. Some old horsehair lounges and three-legged chairs and some framed ancestors on the walls were all that met the eye.
Were all that met the eye means were all that could be seen. तो फिर जॉन हमारे राइटर से पूछता है कि क्या तुमने कभी कीड़े मकोड़ों से भरा हुआ अखरोट खोल के देखा है? वो कहता है कि वो घर अंदर से ऐसा ही था, उसमें बहुत थोड़ा फर्नीचर था। एट डॉलर का फ्लैट होता है जो बहुत ही छोटा सा सस्ता सा फ्लैट, उतना फर्नीचर तो उस फ्लैट में भी आ सकता है। उसमें सिर्फ कुछ थोड़ी सी हॉर्स हेयर की बनी हुई कुर्सियां थी, तीन टांगों वाली कुर्सियां थी और कुछ एंसेस्टर्स की फ्रेम की हुई तस्वीरें थी जो कि दीवारों पर लगी हुई थी। सिर्फ यही चीज़ें थी जो उस घर में दिख सकती थी। But when Colonel Allen comes in, the place seemed to light up. You could almost hear a band playing and see a bunch of old-timers in wigs and white stockings dancing a quadrille. It was the style of him, although he had on the same shabby clothes I saw him wear at the station. Quadrille is a square dance for four couples. जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पे चार लोग हैं। जब आठ लोग इस तरह का डांस करते हैं उसे क्वाड्रिल कहा जाता है। लाइट अप मीन्स आपका जो एनवायरनमेंट है वो बहुत अच्छा हो जाए और खुश फील करो आप। तो जॉन ने नरेटर को कहा कि जब कर्नल एलन आ गए तो ऐसा लग रहा था कि वो जगह थोड़ी और अच्छी हो गई है क्योंकि उनकी पर्सनालिटी ऐसी थी। और फिर वो कहता है ऐसे लग रहा था कि कोई म्यूजिशियंस वहाँ पर गाना बजा रहे हैं और कुछ ओल्ड टाइमर्स हैं जिन्होंने विग्स पहनी हुई हैं, बड़ी बड़ी वाइट स्टॉक्स पहनी हुई हैं और वो क्वाड्रिल डांस कर रहे हैं। तो कहता है कि जैसे ही कर्नल एलन आए उनकी पर्सनालिटी से वहाँ उस कमरे का जो एटमॉस्फेयर है वो बिल्कुल बदल गया। फिर वो कहता है कि उनका स्टाइल ही कुछ अलग था, ऑल्दो उनकी जो ड्रेस थी, उन्होंने जो कपड़े पहने हुए थे वो तो वही शैबी फटे पुराने कपड़े थे जो उन्होंने रेलवे स्टेशन पर भी पहने हुए थे। For about nine seconds he had me rattled and I came mighty near getting cold feet and trying to sell him some plate glass. But I got my nerve back pretty quick. He asked me to sit down and I told him everything. Rattled means shaking briskly, confused and nervous. Cold feet means lack of courage or confidence. Get my nerve back means regained myself. तो कहते हैं स्टार्टिंग के नौ सेकेंड में तो मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया था, नर्वस हो गया था और मेरा जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया था। और मैं क्या कर रहा था, मैं उससे उसकी लड़की का हाथ मांगने की जगह उसे अपनी प्लेट ग्लासेस बेच रहा था। लेकिन जल्दी ही मैं वापस से काम हो गया और उसने मुझे बैठने के लिए कहा और मैंने उसे सब कुछ बताया। I told him how I followed his daughter from Cincinnati and what I did for and all about my salary and prospects and explained to him my little code of living to be always decent and right in your hometown. At first I thought he was going to throw me out of the window, but I kept on talking.
Prospects means future plans and little code here means a set of rules. तो फिर जॉन ने उन्हें बताया कि किस तरह से उसने उनकी डॉटर को सिंसिनाटी स्टेशन पर देखा था, वो क्या काम करता है, उसकी सैलरी क्या है, उसके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं और लिविंग का उसका जो रूल है to be always decent and right in one's home town, ये सब उसने अपने बारे में कर्नल एलन को बताया। शुरू में तो उसे लग रहा था कि वो उसे उठाकर घर से बाहर फेंक देंगे, लेकिन वो बातें करता गया। Well, that got him to laughing, and I'll bet that was the first laugh those ancestors and horsehair sofa had heard in many days. तो कहता है कि मेरी बात सुन के कर्नल एलन हंसने लग गए और फिर वो कहता है कि मैं शर्त लगा सकता हूँ कि वो जो एंसेस्टर्स की फोटोज दीवारों पर लगी हुई थी और जो सोफा था हॉर्स हेयर का बना हुआ, उन्होंने बहुत देर बाद किसी को उस कमरे में हंसते हुए सुना होगा। We talked two hours. I told him everything I knew and then he began to ask questions and I told him the rest. All I asked of was to give me a chance. If I couldn't make a hit with the little lady, I'd clear out and not bother anymore. Make a hit means succeed, clear out means move out of the way and bother means to disturb. तो कहता है कि हम पूरे दो घंटे तक बात करते रहे और मैंने उन्हें सब कुछ बता दिया। फिर वो मुझसे सवाल पूछने लग गए और मैंने उनके सवालों का भी जवाब दिया। मैंने उनसे सिर्फ एक मौका मांगा कि मैं एक कोशिश करना चाहता हूँ, अगर उनकी बेटी को मैं अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं तो मैं वहाँ से चला जाऊँगा और उन्हें डिस्टर्ब नहीं करूँगा। At last he says, there was a Sir Courtenay Pescood in the time of Charles, if I remember rightly. तो फाइनली कर्नल एलन ने कहा कि चार्ल्स के टाइम पर वहाँ एक सर कर्टनी पेस्क्यूड हुआ करते थे और फिर वो कहता है शायद मुझे सही याद आ रहा है। If there was, says I, he can't claim kin with our bunch. We've always lived in and around Pittsburgh. I've got an uncle in the real estate business and one in trouble somewhere out in Kansas. Claim means declare and kin means a relationship. तो जॉन कहता है कि अगर ऐसा कोई आदमी था भी, वो मेरे रिश्तेदारी में नहीं है। मैं तो हमेशा से ही पिट्सबर्ग और उसके आसपास ही रहा हूँ। मेरे एक अंकल हैं जो कि रियल एस्टेट का बिजनेस करते हैं और मेरे एक और अंकल हैं जो कि कैंसास में रहते हैं और अभी वो किस तरह की मुसीबत में हैं। You can inquire about any of the rest of us from anybody in Old Smoky Town and get satisfactory replies. Did you ever run across that story about the captain of the whaler who tried to make a sailor say his prayers? Says I. अब पिट्सबर्ग को स्मोकी टाउन क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री सेटअप है जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन है और इसे स्मोकी टाउन के नाम से जाना जाता था। तो फर्दर जॉन ने उन्हें कहा कि अगर आप किसी से भी हमारे बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो आप स्मोकी टाउन यानी कि पिट्सबर्ग में रहने वाले लोगों से पूछ सकते हैं। Whaler is a ship or boat for catching fish. और फिर वो उनसे पूछता है कि क्या आपने उस कैप्टन की कहानी सुनी है जो कि फिश पकड़ने वाली शिप का कैप्टन होता है और जो ये कोशिश करता है कि एक सेलर अपनी प्रेयर बोले। It occurs to me that I have never been so fortunate, says the colonel. Fortunate means having good luck. तो कर्नल ने कहा कि मेरी ऐसी अच्छी किस्मत नहीं थी, मैंने ये कहानी नहीं सुनी। So I told it to him. Laugh, I was wishing to myself that he was a customer. What a bill of glass I'd sell him. तो फर्दर उसने कहा, तो जॉन ने उन्हें वो कहानी सुना दी और जॉन ने अपने आप में अपने मन में सोचा कि अगर ये मेरा कोई कस्टमर होता तो मैं इसे बहुत सारी प्लेट ग्लास बेच के अच्छा सा बिल बना लेता। And then he says, the relating of anecdotes and humorous occurrences has always seemed to me, Mister Pescud, to be a particularly agreeable way of promoting and perpetuating amenities between friends. Anecdotes means short funny stories, promoting means encouraging, perpetuating means continuing, amenities means comfort level. तो फिर कर्नल एलन ने कहा कि मेरा ये मानना है कि अगर कोई भी दो लोग एक दूसरे को छोटी छोटी फनी स्टोरीज और इंसिडेंसेस सुनाते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है आपस में दोस्ती को बढ़ाने का। With your permission, I will relate to you a fox hunting story with which I was personally connected and which may furnish you some amusement. Furnish means give and amusement means laughter. तो जॉन को जब पता लगा कि कर्नल एलन उसकी कहानियां एंजॉय कर रहे हैं तो उसे कहता है कि अगर आप मुझे परमिशन देंगे तो मैं आपको एक और फॉक्स हंटिंग इंसिडेंट की कहानी सुनाना चाहूँगा जिससे मैं खुद भी कनेक्टेड हूँ और ये कहानी सुन के आपको हंसी आएगी। Two evenings later, I got a chance to speak a word with Miss Jessie alone on the porch while the colonel was thinking up another story. It's going to be a fine evening, says I. तो वो कहते हैं कि दो इवनिंग्स के बाद यानी कि दो दिनों के बाद मुझे मौका मिला मिस जेसी से मिलने का। हम दोनों अकेले थे और हम दोनों उस बड़ी सी मैंशन के पोर्च पर मिल रहे थे और उस दौरान कर्नल एलन एक और कहानी के बारे में सोच रहे थे। जॉन ने मिस जेसी को कहा कि ये बहुत ही अच्छी शाम है। He is coming, says she. He is going to tell you this time the story about the old African and the green watermelons. तो जेसी ने जॉन को कहा he is coming यानी कि मेरे डैड आ रहे हैं और अब वो तुम्हें एक कहानी सुनाएंगे ओल्ड अफ्रीकन और ग्रीन वाटरमेलन्स की कहानी। It always comes after the one about the Yankees and the game rooster. There was another time, she goes on, that you nearly got off. It was at Pulaski City. Yankees कौन होते हैं? न्यूयॉर्क के रहने वाले। Game rooster is a fowl used for fighting games. Means ऐसे देख रहे हैं आप, ऐसे बड़े बड़े मुर्गे जो कि आपस में फाइटिंग गेम्स खेलते हैं। तो कहती है कि यांकीज और गेम रूस्टर की कहानी के बाद मेरे डैड यही अफ्रीकन वाली कहानी सुनाते हैं। और फर्दर वो कहती है कि एक बार जब मैं पुलास्की सिटी स्टेशन पर थी तब भी तुम मेरे पीछे पीछे आते हुए चूकने वाले थे।
Yes, says I, I remember. My foot slipped as I was jumping on the step and I nearly tumbled off. Tumbled off means to fall and roll down. तो वो कहता है कि हाँ मुझे याद है, मेरा पैर फिसल गया था और जब मैं स्टेप पर जंप कर रहा था तो मैं ऑलमोस्ट गिरने ही वाला था। I know, says she, and and I was afraid you had, Johnny, I was afraid you had. तो कहती है कि हाँ मुझे पता है और मुझे बहुत डर लग रहा था कि अब तुम गिर जाओगे। And then she skips into the house through one of the big windows. Coketown, droned the porter, making his way through the slowing car. Drone means spoke in a low humming voice. Porter is a person who carries luggage, जिसे हम कुली भी कहते हैं। फिर मिस जेसी बड़े से घर में अपने मैंशन में चली जाती है और फिर हमें बताया जा रहा है कि रेलवे स्टेशन पर जैसे ही ट्रेन स्लो होती है, एक पोर्टर होता है कुली, वो जोर जोर से बोलने लग जाता है Coketown Coke. Pescud gathered his hat and baggage with the leisurely promptness of an old traveller. Leisurely means relaxed, promptness means quickness. तो अब जॉनी पेस्क्यूड का रियल लाइफ में अभी प्रेजेंट के टाइम में जो स्टेशन था कोक टाउन का वो आ गया है, तो वो अपना सामान उठाता है, बहुत ही रिलैक्स्ड है वो, लेकिन वो क्विक भी है क्योंकि वो एक ओल्ड ट्रैवलर है, बहुत ज़्यादा ट्रैवल करता है अपने बिजनेस की वजह से, तो वो यूज टू है। जैसे ही उसका स्टेशन आता है कोक टाउन का, वो अपना सामान इकट्ठा करने लग जाता है। I married her a year ago, said John. I told you I built a house in the East End. The belted, I mean the colonel is there too. I find him waiting at the gate whenever I get back from a trip to hear any new story I might have picked up on the road. तो कहता है कि ऑलमोस्ट एक साल पहले मेरी जेसी से शादी हो गई थी, मैंने तुम्हें बताया था कि मैंने ईस्ट एंड में घर बनाया है। वो जो कर्नल एलन है वो भी हमारे साथ ही रहते हैं और जब भी मैं अपने ट्रिप से वापस आता हूँ वो गेट पर खड़े मेरा इंतज़ार कर रहे होते हैं। उन्हें ये एक्सपेक्टेड होता है कि मैं कोई नई कहानी जो कि मैंने इस ट्रिप में देखी और एक्सपीरियंस की, वो कहानी मैं उनके साथ शेयर करूंगा। I glanced out of the window. Coketown was nothing more than a ragged hillside dotted with a score of black dismal huts propped up against dreary mounds of slag and clinkers. Ragged means having a rough or uneven surface or edge. Dismal is small, propped up means put in front of, and dreary mounds are sad or dull heaps of something. Clinkers are waste. तो हमारे नरेटर कहते हैं कि मैंने ट्रेन की खिड़की से बाहर देखा, कोक टाउन एक बहुत ही गंदा सा शहर था। वहाँ पर सिर्फ देखने को क्या मिल रहा था, एक अनइवन सा सरफेस था पहाड़ी का, जिसमें बहुत सारी छोटी छोटी सी हट्स थी और उनके आसपास क्या थे, कचरे के बहुत बड़े बड़े ढेर थे, kind of a slum. It rained in slanting torrents too, and the rills foamed and splashed down through the black mud to the railroad tracks. Torrents means strong and fast moving stream and rills are streams. तो कहता है कि बहुत तेज़ बारिश हो रही थी वहाँ पे और पानी की नदियाँ बह रही थी, और वो पानी कैसा था, उस पानी में जो वहाँ की काली गंदी मिट्टी थी कचरे से भरी, वो भी मिक्स हो रही थी और ट्रेन के ट्रैक्स पर भी वो पानी बह रहा था। You won't sell much plate glass here, John, said I. Why do you get off at this end of the world? तो नरेटर ने जॉन को कहा कि यहाँ पे तुम्हें कोई ज़्यादा ऑर्डर्स नहीं मिलेंगे because दिखने में वो जगह इतनी अच्छी नहीं लग रही थी। और फिर वो कहते हैं कि तुम ऐसी सी जगह पर जो कि ऐसे लगता है कि दुनिया का अंत हो रहा है, ऐसी सी जगह पर क्यों जा रहे हो? Why, said Pescud, the other day I took Jessie for a little trip to Philadelphia and coming back she thought she saw some petunias in a pot in one of those windows over there, just like some she used to raise down in old Virginia home. तो पेस्क्यूट कहता है नहीं, ऐसी बात नहीं है, थोड़े ही दिन पहले मैं जेसी को फिलाडेल्फिया लेकर गया था एक ट्रिप पर, और जब हम वापस आ रहे थे तो उसे लगा कि उसने किसी घर में एक गमले में पेटूनियाज नाम के फूल देखे थे, और फिर उसे याद आया कि जब वो वर्जीनिया में रहती थी वो अपने घर में भी इस तरह के फूल उगाते थे। So I thought I'd drop off here for the night to see if I could dig up some of the cuttings or blossoms for her. Here we are. Good night, old man. I gave you the address. Come out and see us when you have time. Dig up means to get, cuttings means stems and blossoms means flowers. तो जॉन कहता है कि इसलिए मैंने सोचा कि मैं आज रात को यहाँ कोक टाउन में ही रुक जाता हूँ और शायद मुझे कोई फूलों की स्टेम्स मिल जाएं उसके लिए। और फिर वो कहता है गुड नाइट ओल्ड मैन, मैंने तुम्हें अपना एड्रेस दिया हुआ है तो कभी आना हमसे मिलने के लिए। The train moved forward. One of the dotted brown ladies insisted on having windows raised now that the rain beat against them. The porter came along with his mysterious wand and began to light the car. Wand here is the indicator light for train to start moving and light the car means to get down the train. तो फिर ट्रेन एक बार फिर से चलने लग गई और नरेटर कहते हैं कि एक जो लेडी थी ट्रेन में जो ट्रैवल कर रही थी वो चाहती थी कि खिड़कियां खोल दी जाएं क्योंकि वो बारिश एंजॉय करना चाहती थी। जो कूली था वो भी अपना वॉन्ड घुमाता हुआ आ गया ये इंडिकेट करने के लिए कि अब ट्रेन चलने वाली है, और वो भी ट्रेन से उतर गया।
I glanced downward and saw the bestseller. I picked it up and set it carefully farther on the floor of the car where the raindrops would not fall upon it. Glanced means look and further away means at some more distance. तो जैसा कि पोर्टर ने ट्रेन की खिड़कियां खोल दी थी, हमारे नरेटर ने उस बेस्ट सेलर बुक की तरफ देखा, उसने उसे उठा लिया और उसे फर्श पर ही थोड़ी और दूरी पर रख दिया ताकि खिड़की में से जो बारिश की बूंदें आ रही थी वो उस किताब को गीला ना कर दें। And then suddenly I smiled and seemed to see that life has no geographical bounds. Good luck to you, Trevelyan, I said, and may you get the petunias for your princess. Geographical means based on the physical features of an area. Geography means आपके जो physical uh, boundaries होती हैं उससे related. तो हमारे नरेटर कहते हैं कि उस बुक को देखकर मेरे चेहरे पर एक हंसी आ गई और मुझे ये लगा कि लाइफ की कोई लिमिटेशंस नहीं होती, कोई ऐसे बॉर्डर्स नहीं है जो लाइफ की सिमिलैरिटीज़ को डिवाइड कर सकें। लोगों की लाइफ काफ़ी सिमिलर होती है, क्योंकि उसे ये लगा कि बुक का जो कैरेक्टर है ट्रेवलाइन और जॉन पेस्क्यूड, उन दोनों की लाइफ काफ़ी सिमिलर है। तो वो जॉन को ट्रेवलाइन बुलाकर कहता है गुड लक टू you और कहता है कि काश तुम्हें तुम्हारी प्रिंसेस के लिए पेटूनियास मिल जाएं। तो यहाँ पर प्रिंसेस कौन है? जेसी, जिससे जॉन की शादी हुई है। तो इसके साथ ही हमारी ये इंटरेस्टिंग कहानी ख़त्म हो जाती है और यहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से उस बेस्ट सेलर नॉवल की कहानी जॉन की लाइफ स्टोरी से मिलती जुलती है और फिर भी जॉन को वो बेस्ट सेलर पसंद नहीं है। So I hope you also like this lesson and you enjoyed this video. If you have any queries, please write in the comments and we will get back to you. Thank you.